चलो, ये कहता है कंडक्टिंग स्क्वायर फ्रेम है। अगर स्क्वायर का फ्रेम है, कंडक्टिंग है, कंडक्टर है, और जिसमें long straight current carrying I are located in the plane. अब एक लॉन्ग जो है, ये लंबा आ, मतलब ये लॉन्ग करंट कैरिंग वायर है, इसके पास रख दिया गया है, जिसमें कैपिटल आई करंट फ्लो हो रही है, इसके पास ले जाके हम एक स्क्वायर रख देते हैं और स्क्वायर को उसी फ्रेम में कांस्टेंट वेलोसिटी भी से मूव करा देते हैं सेम प्लेन। तो introduce EMF in the frame proportional to, तो इस फ्रेम में ये जो फ्रेम यूज हुआ इस फ्रेम में कितना ईएमएफ, मोशनल ईएमएफ जनरेट होगा। ये जो क्वेश्चन है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक इंडक्शन से है, ईएमआई से है, जिसका टॉपिक है मोशनल ईएमएफ। तो मोशनल ईएमएफ में पहले हम लोग समझ लेते हैं कि अगर एक कंडक्टर है और मैग्नेटिक फील्ड बोर्ड के प्लेन में अंदर है, जो कि मुझे बहुत पसंद है, और यहाँ से भी वेलोसिटी से हम इस कंडक्टर को मूव करा रहे हैं, इसका लेंथ एल है, ठीक है। तो आप देख रहे हो मैग्नेटिक फील्ड बोर्ड के अंदर है और वेलोसिटी वेक्टर ऐसे है और लेंथ ऐसे है, ये सारी चीजें। तो हम सबको पता है कि इस कंडक्टर को, मतलब एक बार रिवाइज करा देता हूं कॉन्सेप्ट को, इस कंडक्टर को मैग्नेटिक फील्ड में मूव कराने की वजह से जो इस पे इलेक्ट्रॉन्स होते हैं इसके अंदर, उन पे एक फोर्स लगने लगता है, उस फोर्स की वजह से वो मूव कर जाते हैं और ये जो कंडक्टर है वो कंडक्टर न रह के बैटरी बन जाता है, ईएमएफ जनरेट कर देता है, और उस ईएमएफ की जो वैल्यू होती है वो होती है B V L. Uniform magnetic field है तो यूनिफॉर्म मैग्नेटिक फील्ड में हम ऐसे लिख सकते हैं बी बी एल। इसमें खास बात क्या होती है कि बी परपेंडिकुलर होता है, बी परपेंडिकुलर होता है एल के। अब ये कैसे बैटरी बनेगी, देखो जैसे इस पे इलेक्ट्रॉन्स हैं, इसके अंदर इलेक्ट्रॉन्स जब मूव करेंगे तो चार्ज पार्टिकल पे फोर्स लगता है Q B V sine theta, तो charge particle electron velocity भी मैग्नेटिक फील्ड इलेक्ट्रॉन पे फोर्स लगा ऊपर, लेकिन इलेक्ट्रॉन के केस में नीचे कर देते हैं, तो इलेक्ट्रॉन पे नीचे फोर्स लगने लगेगा तो सारे इलेक्ट्रॉन इधर एक्यूमुलेट हो जाएंगे, तो ये निगेटिव टर्मिनल बन जाएगा और ये पॉजिटिव टर्मिनल बन जाएगा। मतलब ये कंडक्टर एक इस तरह से बैटरी की तरह plus minus terminal plus minus EMF battery की तरह काम करेगी, जिसकी वैल्यू बी बी एल होगा। ये तो हमें रहा कॉन्सेप्ट, मतलब अगर मैं रेजिस्टेंस कनेक्ट कर तो इधर से करंट फ्लो होगा, अगर मैं रेजिस्टेंस कैलकुलेट कर दे कनेक्ट कर देता हूं तो इधर से कुछ ऐसे करंट फ्लो होगा। तो ये तो रही कहाँ मोशनल ईएमएफ जो बी बी एल होता है। खास बात ये होती है कि ईएमएफ तभी जनरेट हो जाए जब बी परपेंडिकुलर है, बी परपेंडिकुलर है एल के, ये तीनों आपस में परपेंडिकुलर होते हैं। अगर इसमें से बी पैरेलल हो गया बी के, या बी पैरेलल हो गया एल के, या एल पैरेलल हो गया बी के, तो मोशनल ईएमएफ जीरो हो जाता है, ठीक है। ये सब कॉन्सेप्ट है याद है। तो इस क्वेश्चन को करने के बेसिकली हमारे पास दो मेथड है, एक तो कैलकुलस मेथड है, कैलकुलस अप्रोच है, और दूसरा है आ, मतलब आप मोशनल ईएमएफ के इस बैटरी वाले कॉन्सेप्ट से भी कर सकते हो, ठीक है। तो हम जो जब हम कैलकुलस से करते हैं तो थोड़ा सा लेंदी जाता है, और अगर हम बिना कैलकुलस के करेंगे तो मेडिकल वालों को ऐसे लगता है कि खजाना मिल गया है, एक अंदर से बहुत खुशी मिलती है, हैप्पीनेस मिलती है, तो हम बिना कैलकुलस के इसको कर देते हैं। अब चलो यहाँ पे इस क्वेश्चन को सॉल्व करने के लिए एक्स डिस्टेंस पे स्क्वायर फ्रेम है, तो इसको दोबारा मैं यहाँ पर बनाता हूँ, समझने की कोशिश करना। इसमें करंट कैपिटल आई फ्लो हो रही है और ये स्क्वायर फ्रेम है जो यहाँ से ये मिड पॉइंट से जो डिस्टेंस है ये x है, और इस स्क्वायर की जो साइड है वो कुछ a है, ये वाली साइड a है, और वेलोसिटी v से मूव कर रहा है। तो ये जो डिस्टेंस यहाँ से हो जाएगा, ये तो a बाई टू हो गया, तो इस एंड से डिस्टेंस हो जाएगा x minus A by two, ये वाली डिस्टेंस, और ये जो यहाँ से ये जो टोटल डिस्टेंस हो जाएगा दिस डिस्टेंस, ये वाली जो डिस्टेंस हो जाएगी दिस डिस्टेंस, वो x plus A by two हो जाएगा। मिड पॉइंट है ये, यहाँ से ये मिड पॉइंट है x, तो ये a बाई टू है और ये भी a बाई टू है। तो अब इसमें जो मोशनल ईएमएफ होगा, ये जो स्क्वायर फ्रेम है, अगर अच्छे से इसको देखोगे इस कंडक्टर में, तो मैग्नेटिक फील्ड किधर है, वेलोसिटी वेक्टर किधर है और कंडक्टर किधर है। ऑब्वियसली ये, ये जो बड़ा वाला वायर है जिसमें करंट आई फ्लो हो रही है, ये जो मैग्नेटिक फील्ड बनाएगा यहाँ पे, वो बोर्ड के प्लेन में अंदर चला गया यार, तो बोर्ड के प्लेन में इनसाइड है, कुछ ऐसा मैग्नेटिक फील्ड है, इसने जो बनाया है, ये जो वायर है वो जो मैग्नेटिक फील्ड है वो अंदर बनाया है। और अगर आप अच्छे से देखोगे तो यहाँ पर जो कंडक्टर है, ये वाला जो कंडक्टर है वो वेलोस, इसकी लेंथ जिधर वेलोसिटी, पूरा स्क्वायर फ्रेम भी वेलोसिटी से इधर मूव कर रहा है, तो ये जो लेंथ है वो वेलोसिटी के पैरेलल है, तो इस वाले पार्ट में कोई भी ईएमएफ जनरेट नहीं होगा, मोशनल ईएमएफ जनरेट जीरो हो जाएगा। उसी तरह से ये जो कंडक्टर है, स्क्वायर फ्रेम में चार कंडक्टर हैं, तो ये भी इसका लेंथ वेलोसिटी के पैरेलल है, तो इसमें भी ईएमएफ जीरो हो जाएगा। अब ये वाला जो, ये जो पार्ट है कंडक्टर का स्क्वायर का, ये वेलोसिटी के परपेंडिकुलर है और मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर है, तो इसमें तो ईएमएफ जनरेट होगा, और इस वाले कंडक्टर में भी तीनों परपेंडिकुलर है तो इसमें भी जनरेट होगा। तो अगर इसमें जनरेट होगा तो देख लेते हैं कितना जनरेट होगा और किधर जनरेट होगा। तो चलो मान लेते हैं यहाँ पर इस वाले में, इस वाले में ईएमएफ जनरेट फर्स्ट, ये इस वाले में ईएमएफ जनरेट E1 है और इसमें E2 है। तो लॉजिक ये बना कि नेट ईएमएफ स्केलर है E1 प्लस E2 का सम कर लूं, या आ, मतलब हम उस हिसाब से सम करेंगे आ, जो सर्किट जैसे केवीएल केसीएल करते थे हम, करंट लॉ याद करो, उस हिसाब से हम आ, सम करेंगे। एक बैटरी यहाँ बनेगी, एक बैटरी यहाँ बनेगी। ऑब्वियसली यहाँ पर जो E M F E one बनेगा उसकी वैल्यू ज़्यादा होगी क्योंकि E M F E equal to B V L है। अब इस वाले कंडक्टर के लिए और इस वाले कंडक्टर के लिए, दोनों के लिए तो वेलोसिटी और लेंथ इक्वल है, बट मैग्नेटिक फील्ड प्यारे बच्चों यहाँ पर ज़्यादा है, वेरिएबल मैग्नेटिक फील्ड में मूव कर रहा है, तो, तो यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड ज़्यादा है तो ईएमएफ ज़्यादा होगा, यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड कम है तो ईएमएफ कम जनरेट होगा। तो यहाँ पर जो बैटरी बनेगी जो वो डोमिनेंट होगी, तो EMF net EMF EMF E one minus E two, current electricity में आप पढ़े होंगे। अभी हम इसको बना देंगे। चलो पहले ईएमएफ ई वन की वैल्यू निकालो। ईएमएफ ई वन की जो वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी मैग्नेटिक फील्ड। यहाँ पर मैग्नेटिक फील्ड कितनी होगी, मैग्नेटिक फील्ड एक इनफाइनाइट वायर की मैग्नेटिक फील्ड क्या होती है, इनफाइनाइट वायर की मैग्नेटिक फील्ड होती है mu naught I two pi R, ये वाली चीज होती है मैं। तो यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड आ जाएगी म्यू नॉट आई और टू पाई आर क्या है उस पॉइंट का ये यहाँ पे लेंथ, तो ये लेंथ कितना हो गया x minus a by two, तो ये आ जाएगा x minus a by two, that is E M F E one. Similarly E M F E two की वैल्यू यहाँ पर जो ई एम एफ जनरेट होगा उसकी जो value E M F E two जो बनेगा वो आ जाएगा म्यू नॉट आई, करंट वही है टू पाई और डिस्टेंस हो जाएगा x plus a by two. तो प्यारे बच्चों यहाँ से मुझे मिल जाएगा नेट ईएमएफ। अब देख लेते हैं कि नेट ईएमएफ ई जो है वो इसमें से इसको माइनस कर दें तो यह आ जाएगा म्यू नॉट आई और टू पाई, और यहाँ से इसको सॉल्व कर लो तो यहाँ से one upon x minus a by two और minus x plus a by two. तो जब इसको सॉल्व करोगे, जब इसको सॉल्व करोगे तो यहाँ से म्यू नॉट आई और टू पाई और यहाँ से ये टू इधर आ जाएगा और टू एक्स प्लस ए और माइनस टू एक्स और minus a divided by two x minus a और टू एक्स प्लस ए। तो ये वाली चीज़ फाइनली इसको सॉल्व करोगे तो टू एक्स ने टू एक्स को ख़त्म कर दिया और ऊपर में बचा, आ, ऊपर में बचा माइनस टू ए। हाँ, सॉल्व कर लो इसको, कोई बहुत, आ, आ, बहुत ज़्यादा बहुत बड़ा मैथमेटिक्स तो है नहीं। तो E M F E is equal to proportionality, proportional देखोगे तो म्यू नॉट आई टू खत्म हो गया टू और टू, तो a upon two x minus a और two x plus a, this is the final E M F. Proportionality पूछा था तो ये वाली चीज़ हमें, हमें मिल जाएगी। पहले देख लेते हैं ऑप्शन कौन सा सही है।
तो ये प्रोपोर्शनल है टू ए खत्म हो रहा क्या, ए कैंसिल हो रहा है यहाँ से क्योंकि ए नहीं आ रहा, तो ये ए, टू ए माइनस माइनस ए कट गया और ये minus minus plus A two A आ जाएगा, तो टू ए कांस्टेंट है, तो प्रोपोर्शनलिटी पूछा है तो यहाँ ए कांस्टेंट आ जाएगा, तो इस कांस्टेंट को मैं प्रोपोर्शनलिटी पूछता तो वन रखता। इस हिसाब से हमारे पास फाइनली जो है वो बी ऑप्शन सही है, क्योंकि ए कांस्टेंट था ना इसलिए मैंने ऊपर से हटा दिया। अगर इसकी इक्विवेलेंट सर्किट देखोगे, इक्विवेलेंट सर्किट देखोगे, करंट फ्लो देखोगे, तो उधर मैं एक बार बता देता हूं कि कैसा कुछ होगा। ये करंट कैरिंग वायर है और ये स्क्वायर लूप था हमारे पास, और इसमें ईएमएफ आ गया जीरो, ये पूरा भी वेलोसिटी से इधर जा रहा है और इसमें भी ईएमएफ जीरो आ जाएगा। बट इस कंडक्टर में अगर देखोगे, इस वाले कंडक्टर में अगर देखोगे, ये ये यहाँ से इस वाले कंडक्टर में देखोगे तो ये भी वेलोसिटी से उधर जा रहा है, तो इसमें इलेक्ट्रॉन्स पे फोर्स भी क्यू वी क्रॉस भी, तो ऊपर लगा मतलब सारे इलेक्ट्रॉन्स नीचे, फोर्स नीचे लगा इलेक्ट्रॉन पे, तो ये वाली जो एंड है वो निगेटिव बनेगी और ये पॉजिटिव बनेगी, उसी तरह से ये पॉजिटिव बनेगी और ये निगेटिव बनेगी। तो अगर इसकी इक्विवेलेंट में सर्किट बनाऊं तो कुछ ऐसा आएगा, आ, ये plus plus minus E M F और ये plus minus E M F E two, plus minus plus minus E M F E one, E M F E two. तो यहाँ से बच्चों करंट जो फ्लो होगा कुछ ऐसे करंट फ्लो होगा, इस टाइप से करंट फ्लो होगा, और ये जो करंट है वो क्लॉकवाइज फ्लो होगा। अगर पूछ देता है इसमें करंट किधर फ्लो होगा तभी भी आप निकाल सकते हो कि क्लॉकवाइज करंट फ्लो होगा, और नेट ईएमएफ की जो वैल्यू आ जाएगी obviously EMF E one minus E two. तो अगर यहाँ से करंट पूछता तो करंट की value whatever net EMF जो भी रेजिस्टेंस आता उसका हम डिवाइड कर देते यहाँ से। तो ऑब्वियसली इसको फैराडे लॉ से भी करंट की डायरेक्शन निकाल सकते हो। जब ये कॉइल इधर मूव करेगा तो इससे जो फील्ड होगा वो डिक्रीज होगा, इससे जो फील्ड होगा वो डिक्रीज होगा, तो ये फील्ड अंदर की डायरेक्शन में बनाएगा और अंदर की डायरेक्शन में बनाने के लिए इसमें करंट क्लॉकवाइज फ्लो हो करवानी पड़ेगी, ठीक है।